सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Exam manthan24x7 को और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
हेलो स्टूडेंट्स, मैं विकास आप सभी का Exam manthan पर स्वागत करता हूं। देखिए, हम हिंदी पढ़ रहे हैं और हिंदी के अंतर्गत जो आज की हमारी क्लास है वो क्लास है पांचवी, फिफ्थ क्लास है। इसके अंतर्गत आज हम पढ़ने वाले हैं क्रिया। ठीक है, उससे पहले हम संज्ञा, सर्वनाम, कारक और वाच्यों पर बात कर चुके हैं। जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी है वो आई बटन पर क्लिक करके उन वीडियोस को देख सकता है, या फिर वीडियो खत्म होने के बाद एंड स्क्रीन पर वो वीडियो प्लेलिस्ट आ जाएगी, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। ठीक है, ये आज की हमारी पांचवी क्लास है और बहुत अच्छे से हम हिंदी को कवर करते हुए जा रहे हैं और जल्दी ही हिंदी हिंदी का सिलेबस ज़्यादा नहीं है, बहुत जल्दी ही कंप्लीट हो जाएगा। इसी प्रकार हम रेगुलर रहेंगे, ठीक है ना। लेकिन इसके साथ हम एक हिस्ट्री, मॉडर्न हिस्ट्री की क्लास भी लेते हुए चलेंगे ताकि आपकी मॉडर्न हिस्ट्री भी होती रहे। क्यों? क्योंकि हिस्ट्री वाला पोर्शन ज़्यादा है, बल उसके तुलना में जो हिंदी है वो हमारी कम है। ठीक है, यदि हम पाँच दिन हिंदी लें, यदि हम छः दिन अपना हिस्ट्री लें और एक दिन हिंदी भी लेना तो भी बराबर समय पर खत्म होंगी दोनों। इतना सिलेबस है हिंदी का, बहुत कम सिलेबस है। ठीक है, कंसेप्ट गिने चुने चैप्टर्स में कंसेप्ट है, उसके बाद कुछ रटने वाली चीजें हैं जैसे कि शब्द रहे, ठीक है, तत्सम तद्भव रहे, ये चीजें सब याद करने वाले सेशन में आती हैं, तो वो भी हम करेंगे। खैर उसके मैं नोट्स डाल दूंगा, ठीक है। लेकिन हम हिंदी के जो हमारे कंसेप्ट वाले चैप्टर हैं उन्हें साथ ही साथ हम कंप्लीट करते हुए चलेंगे, साथ के साथ हिस्ट्री भी करते हुए चलेंगे, ठीक है, ताकि आपकी हिस्ट्री भी चलती रहे धीरे धीरे। ठीक, तो आज का हमारा टॉपिक जो है उसका नाम है क्रिया। ठीक है, सबसे पहले सोच समझेंगे क्रिया के कितने भेद होते हैं, उसके बाद एक एक क्रिया पर बात करते हुए चलेंगे और एक एक का एग्जाम्पल देखते हुए चलेंगे। बहुत अच्छे से कंप्लीट करने वाले हैं क्रिया को, आज के बाद आपका डाउट नहीं रहेगा क्रिया से संबंधित। ठीक है, और हाँ, हिंदी में कंसेप्ट अलग-अलग तरीके से हो सकते हैं, टीचर के समझाने का तरीका अलग-अलग हो सकता है, जैसे कि मैथ में फॉर्मूले का हो सकता है। तो आप यदि आपने पहले कोई और कंसेप्ट पढ़ा है तो आप उस पर फोकस करना, और जो अभी नए जुड़ रहे हैं वो मेरे कंसेप्ट पर फोकस कर सकते हैं। ठीक है, समझना आपको केवल आंसर टिक करना है बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है ना, बिल्कुल कंसेप्ट के साथ। हिंदी को ऐसे पढ़िए जैसे कि आप मैथ का कंसेप्ट पढ़ रहे हो। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले हम देखते हैं क्रिया क्या होती है। देखिए क्रिया क्या है, कार्य करने की विधि क्रिया हुई, ठीक है ना, कार्य करने की विधि, कार्य करने का तरीका क्या हुई, क्रिया हुई, कार्य करने की रीति क्रिया हुई। ठीक है, सबसे पहले देखते हैं क्रिया के। देखिए क्रिया दो आधारों पर बांटी गई है। कौन कौन से आधार हैं? एक है प्रयोग के आधार पर क्रिया, पहला प्रयोग के आधार पर क्रिया जो कि हमारी दो प्रकार की होती है, अकर्मक और सकर्मक, ठीक है ना। दूसरा है हमारा अर्थ के आधार पर क्रिया जो कि छह प्रकार की होती है, ठीक है ना, छह प्रकार की होती है अर्थ के आधार पर क्रिया। वो कौन कौन सी है? सबसे पहले देखिए द्विकर्मक क्रिया, उसके बाद समुच्चय संयुक्त क्रिया, उसके बाद नाम धातु क्रिया, उसके बाद प्रेरणार्थक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया और अंत में है अपूर्ण क्रिया। ये छह प्रकार की क्रिया होती है अर्थ के आधार पर, और प्रयोग के आधार पर दो प्रकार की होती है, अकर्मक और सकर्मक। ठीक है, उससे पहले हम दो क्रियाओं पर बात कर लेते हैं, एक होती है मुख्य क्रिया, एक होती है सहायक क्रिया। जैसे कि देखिए आपको इसमें दिख रहा होगा सीता नाच रही है। सीता नाचना देखिए क्या है, क्रिया है, और रही भी एक क्रिया है, ठीक है ना। यदि देखें दूध पीना भी, पीना एक क्रिया है, रहा है भी एक क्रिया है। आप इस तरीके से समझिएगा, सहायक क्रिया, ठीक है, सहायक क्रिया, और दूसरी होती है मुख्य क्रिया। मुख्य क्रिया वो है जो कि आपके द्वारा की जा रही है, जो कि आपके द्वारा की जा रही है। देखिए आप इंग्लिश से भी जोड़कर कर सकते हैं, लेकिन आप मेरे तरीके से समझिए। आपको इसमें दिख रहा होगा सीता नाच रही है, दूसरा है बच्चा दूध पी रहा है, ठीक है ना। किसी भी तरीके से समझिए आप, नाच रही है और पी रहा है, रही जो है वो हमारी सहायक क्रिया है, जबकि नाचना क्या है, मुख्य क्रिया है। दूसरे में देखें तो पीना जो है हमारी मुख्य क्रिया है और रही जो है वो, रहा जो है वो हमारी सहायक क्रिया है। जो क्रिया आपके द्वारा की जा रही है, जो क्रिया आपके द्वारा की जा रही है वो मुख्य क्रिया, वो मुख्य क्रिया, और मुख्य क्रिया को कंप्लीट किसके द्वारा किया जा रहा है, वो सहायक क्रिया। जैसे कि सीता नाचने का कार्य किसके द्वारा किया जाएगा, आपके द्वारा, तो मुख्य क्रिया आपकी हुई, क्योंकि सीता नाच रही है, ठीक है ना, सीता के द्वारा नाचने का कार्य किया जा रहा है, ठीक है ना, कर्ता के द्वारा जो क्रिया की जाए वो मुख्य क्रिया। अब देखिए आप इसे ढक लीजिए, इसे ढक लीजिए, सीता नाच कंप्लीट हुआ सेंटेंस नहीं हुआ, बच्चा दूध पी नहीं कंप्लीट हुआ, ठीक है। तो इस सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए जिन क्रियाओं का प्रयोग किया जाता है वो कहलाती है सहायक क्रिया। जैसे कि सीता नाच कंप्लीट नहीं हुआ, रही है कंप्लीट हो गया, इसका मतलब एक इसका सहायता सहायता कर रही है सेंटेंस को पूरा करने में, इसीलिए रही सहायक क्रिया। चुका है, चुकी है, ये सभी सहायक क्रियाएं क्योंकि सेंटेंस को पूरा अर्थ देती हैं, उसे कंप्लीट करती हैं। और समझिएगा, बच्चा दूध पी, बच्चा दूध पी, लेकिन क्या यहां पर सेंटेंस कंप्लीट हुआ? नहीं। यदि आप रहा है लगाते हैं तो पीने जो है वो कंप्लीट करता है सेंटेंस को, ठीक है। इसका मतलब जो रहा है और रही है वो सेंटेंस को कंप्लीट करने का कार्य कर रहे हैं, इसीलिए जो कार्य आपके द्वारा किया जा रहा है वो है मुख्य क्रिया, लेकिन जो उस सेंटेंस को कंप्लीट कर रही है वो है सहायक क्रिया, ठीक है। अब देखते हैं क्रिया के भेद। देखिए क्रिया के भेद सबसे पहले देखते हैं प्रयोग के आधार पर क्रिया। प्रयोग के आधार पर जो क्रिया होती है वो दो प्रकार की होती है। कौन कौन सी? पहली सकर्मक क्रिया और दूसरी अकर्मक क्रिया। दोनों के एक, एक साथ समझिएगा। देखिए क्रिया से पहले, क्रिया से पहले क्या लगाने पर, क्रिया से पहले क्या लगाने पर यदि कर्म मिले तो वो क्या है? सकर्मक, सहकर्म। सकर्मक का मतलब सहकर्म, ठीक है ना, कर्म के साथ। यानी क्रिया से पहले क्या लगाने पर यदि कर्म मिले तो सकर्मक क्रिया, यदि क्रिया से पहले क्या लगाने पर कर्ता मिले तो अकर्मक क्रिया। जैसे कि राम खाना खाता है, राम खाना खाता है, सबसे पहले इसमें आप डिनोट कीजिएगा जैसे कि देखिए, राम खाना खाता है, इसमें खाना, खाता और राम तीन शब्द हैं हमारे पास, जिसमें से हमारा राम क्या है, राम हमारा कर्ता है, ठीक है ना, राम क्या है, कर्ता है। यदि बात करें खाना, तो खाना क्या है हमारा कर्म है, क्योंकि कर्म क्या किया जा रहा है, खाने को खाने का काम किया जा रहा है। बात करें खाता, तो ये क्या है, ये क्रिया है, ये क्या है, क्रिया है, ठीक है ना, ये क्या है, क्रिया है, ठीक। राम हमारा कर्ता है, खाना हमारा क्या है, खाना मतलब जो चीज खाने की सामने रखी हुई है, ठीक है, वो जैसे कि रोटी, खाना, ठीक। कर्म है हमारा खाना, यदि बात करें खाता, तो खाता हमारी क्रिया है, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं क्रिया से पहले क्या लगाइए, क्या खाता है, क्या खाता है, तो खाना खाता है, खाना खाता है। हमें राम ने मिलकर हमें कर्म मिला खाना, तो इसका मतलब यह अकर्म, ये सकर्मक क्रिया है। कैसी है, सकर्मक क्रिया है। दूसरा हम बात करें, वह सोता है, वह सोता है, देखिए वह सोता है, ठीक है ना। अब इसमें क्रिया क्या है, सोने की क्रिया है। सोने से पहले आप क्या लगाइए, क्या सो रहा है, क्या सो रहा है, तो आपको मिलेगा वह सो रहा है। कौन मिलेगा, वह सो रहा है। वह क्या है, तो वह सर्वनाम यानी हमारा कर्ता है। क्या है, कर्ता है, यानी ये कैसी है, यह अकर्मक क्रिया है, यह अकर्मक क्रिया है। यानी क्रिया से पहले क्या लगाने पर यदि तुम्हें कर्ता मिले तो अकर्मक क्रिया, और क्रिया से पहले क्या लगाने पर यदि तुम्हें कर्म मिले, जो कर्म किया जा रहा है वो मिले, तो वो होगी आपकी क्या, सकर्मक क्रिया, ठीक है ना। दूसरे शब्दों में ये पहचानिए, जहां पर आप ऑप्शंस लगा सकें, जहां पर आप ऑप्शंस फिट कर सकें, वो होंगी कैसी, सकर्मक क्रिया। जैसे कि खाना, मैंने कहा खाना, तो खाने में आप क्या रख सकते हैं, रोटी, चावल, दाल, ठीक है ना, भिंडी, लौकी, तरबूज, खरबूज, कुछ भी हो, ये खाने के अंतर्गत आएगा। इसका मतलब जहां आपके पास ऑप्शंस हों डिफाइन करने के लिए, वो होती है हमारी कैसी, सकर्मक क्रिया, ठीक है। मैंने कहा पीना, तो पीने के अंतर्गत कोल्ड ड्रिंक, पानी, ठीक है ना, गंगा जल, ठीक है, कुछ भी आ सकता है। यानी जहां आपके पास ऑप्शंस हो, ऑप्शंस हो बोलने के लिए, वो होती है हमारी सकर्मक क्रिया। अब मैंने दूसरा शब्द, जहां आपके पास ऑप्शंस ना हो, ऑप्शंस ना हो, जैसे कि रोना, रोने में आप कैसा रोना, हरा रोना, पीला रोना, नहीं, रोना रोना है केवल, ठीक है ना, रोना रोना है, उसमें कोई भी प्रकार नहीं है रोने का। क्या है, रोना अपने आप में रोना है। जैसे हंसना, हंसना अपने आप में हंसना है। क्या हंसने के आगे आप ऑप्शंस लगा सकते हो? नहीं लगा सकते। खाने में आपने ऑप्शंस लगाए, दाल, चावल, घी, मठा, दूध, लेकिन आपने रोने में क्या ऑप्शंस लगा सकते हो? कुछ भी नहीं है, आपके पास चॉइसेस ही नहीं है। जहां पर चॉइस खत्म हो जाए वो अकर्मक क्रिया, सीधा ये समझिए। जैसे कि सेंटेंस पर मत जाइए, शब्द को पकड़िए। सोता, सोता शब्द पकड़ा आपने, सोता, आपके पास चॉइसेस हैं क्या? नहीं है। सोना तो सोना है अपने आप में, हंसना तो हंसना है, जागना तो जागना है, इनमें कोई भी चॉइसेस नहीं होती हैं, इनकी जगह पर आप कोई शब्द फिट नहीं कर सकते इनके जैसा, ठीक है। लेकिन खाना शब्द लीजिए, मैंने कहा आपने क्या खाया, तो आपके पास बहुत चॉइसेस है, पराठे, आलू के पराठे, गोभी के पराठे, ठीक है, कुछ भी आप लगा सकते हैं। तो जहां आपके पास चॉइसेस हो वो सकर्मक क्रिया, और जहां आपके पास चॉइसेस ना हो वो होंगी अकर्मक क्रिया। सीधे शब्दों में ये समझिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम चल, चलते हैं, देखिए उम्मीद है समझ में आया होगा। नेक्स्ट समझते हैं अर्थ के आधार पर क्रियाएं। अर्थ के आधार पर जो हमारी क्रिया होती है वो छह प्रकार की होती है। अर्थ के आधार पर क्रिया छह प्रकार की होती है। सबसे पहले हमारी द्विकर्मक क्रिया, उसके बाद संयुक्त क्रिया, उसके बाद नाम धातु क्रिया, उसके बाद प्रेरणार्थक क्रिया, उसके बाद पूर्वकालिक क्रिया और उसके बाद अपूर्ण क्रिया, ठीक है ना, अपूर्ण क्रिया। तो सबसे पहले तो आपको यही याद रखना है, प्रयोग के आधार पर दो प्रकार की क्रिया, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया। लेकिन अर्थ के आधार पर छह प्रकार की क्रिया आपको याद रखनी है, नाम सहित। ये पूछ लेगा कि संयुक्त क्रिया किसका उदाहरण है, प्रयोग के आधार पर क्रिया का उदाहरण है या फिर अर्थ के आधार पर प्रयोग, अर्थ के आधार पर क्रिया का उदाहरण। तो आपको याद रखना अर्थ के आधार पर क्रिया का उदाहरण है, ठीक है। तो सबसे पहले लेते हैं अर्थ के आधार पर क्रिया के उदाहरण में द्विकर्मक क्रिया। देखिए डेफिनेशन कुछ भी लिखी हो उसे छोड़कर, उसे छोड़कर आप सीधे सीधे बातों पर जाइए, हिंदी में अपनी बातों पर जाइए, आपको सब कुछ समझ में आएगा। देखिए द्विकर्मक का क्रिया, पहले डेफिनेशन समझते हैं किताबी कीड़े वाली। देखिए कार्य को पूर्ण करने के लिए दो माध्यम की आवश्यकता हो वो कहलाती है हमारी, जहां पर दो कर्म हो ऐसा कहा जाता है। बात सुनिएगा, देखिए द्विकर्मक का मतलब है कार्य को करने के लिए दो माध्यमों की जरूरत पड़े, कार्य को करने के लिए दो माध्यमों की आवश्यकता पड़े, वो द्विकर्मक क्रिया। जैसे कि सीता ने राम को पुस्तक दी, तो सीता ने अपना कार्य करने के लिए पहले तो राम का प्रयोग किया और फिर पुस्तक का प्रयोग किया जब उसका काम पूरा हुआ, ठीक है। मान लीजिए पुस्तक ना होती तो राम को क्या देती वो, ठीक है। दूसरा आप समझिएगा कि, कि अगर राम ना होता तो पुस्तक किसे देती, ठीक। तो इसका मतलब जहां पर, जहां पर क्रिया को पूर्ण करने के लिए दो माध्यमों की आवश्यकता हो वहां पर क्या होता है, वहां पर होता है हमारा द्विकर्मक क्रिया, ठीक। क्या होती है, द्विकर्मक क्रिया, ठीक। तो मैंने श्याम को पुस्तक दी, यानी मैंने, मैंने दो माध्यमों का प्रयोग किया। कौन कौन से दो माध्यम है वो? वो है श्याम और पुस्तक। श्याम और पुस्तक दो माध्यम है। यदि बात करें सीता ने राधा को रुपए दिए, तो सीता ने अपना कार्य करने के लिए दो माध्यमों का प्रयोग किया, एक तो राधा और दूसरा रुपये, ठीक है ना, दो माध्यमों का प्रयोग किया, ठीक है। ये कर्म ही तो है, कर्म ही तो है ये दोनों, ठीक है। तो इसका मतलब द्विकर्मक क्रिया, अपने कार्य को करने के लिए दो माध्यमों की आवश्यकता पड़े उसे द्विकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे कि मैंने श्याम को पुस्तक दी, इसमें दो माध्यमों का प्रयोग किया गया, पहला श्याम और दूसरा पुस्तक, ठीक है ना। सीता ने राधा को रुपए दिए, इसमें दो, इसमें भी दो माध्यमों का प्रयोग किया गया, पहला राधा और दूसरा रुपए, ठीक है ना। दो माध्यमों का प्रयोग किया गया कार्य को कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट हम लेते हैं संयुक्त क्रिया।
दो या दो से अधिक क्रियाएं जो आपस में जुड़ी हुई हों और उनके टूट जाने से सेंटेंस टूट जाए, कंप्लीट ना हो, वो कहलाती है संयुक्त क्रिया। संयुक्त का मतलब जुड़ी हुई क्रिया, जुड़ी हुई क्रिया, ठीक है। जैसे कि समझिए कि पांच का सिक्का आपने देखा जुड़ा हुआ सा रहता है, यदि आप बीच में से काट देंगे क्या वो पांच का सिक्का रहेगा? नहीं, वो एक की, उसकी वैल्यू एक नहीं रहेगी, उसकी वैल्यू चवन्नी भी नहीं रहेगी, ढाई रुपए तो छोड़ो, ठीक है। तो उसी प्रकार होती है संयुक्त क्रियाएं, यानी दो क्रियाएं आपस में जुड़ी हुई हों, यदि हम उन्हें अलग कर दें तो ना तो इसका ही कोई अर्थ रहे ना ही इसका ही कोई अर्थ रहे, बिल्कुल सेंटेंस ही खत्म हो जाए, वो कहलाती है हमारी संयुक्त क्रियाएं। जैसे कि समझिएगा, गीता महाभारत पढ़ने लगी, बात समझिएगा मेरा, गीता महाभारत पढ़ने लगी, इसमें दो क्रियाएं हैं, पढ़ना और लगी, ठीक है ना। पढ़ने क्योंकि पढ़ने है मुख्य क्रिया और लगी क्या है हमारी सहायक क्रिया। वह खाना खा चुका, तो खाना है मुख्य क्रिया, चुका क्या है सहायक क्रिया, मैंने अभी आपको बताया था चुका क्या है सहायक क्रिया, ठीक है ना। अब आप एक चीज समझिएगा, मैंने लगी को हटा दिया, लगी पर हाथ रख दिया, अब सेंटेंस पढ़िएगा, गीता महाभारत पढ़ने, गीता महाभारत पढ़ने, क्या ये सेंटेंस पूरा है? नहीं है। गीता महाभारत पढ़ने सेंटेंस पूरा नहीं हुआ, मैंने हटाया लगी लगाया तो सेंटेंस पूरा है, गीता महाभारत पढ़ने लगी, यानी दो क्रियाएं आपस में इस प्रकार जुड़ी हुई हो, यदि एक क्रिया को हम हटा दें तो सेंटेंस भी टूट जाए, उसे कहते हैं संयुक्त क्रियाएं। जैसे कि मैंने अब पढ़ना हटा दिया, सीता महाभारत लगी, सीता महाभारत लगी, तो ये सेंटेंस हुआ नहीं हुआ। अब मैंने पढ़ने लगा दिया तो सीता, गीता महाभारत पढ़ने लगी, इसका मतलब दोनों क्रियाएं आपस में इस प्रकार जुड़ी हुई हो कि एक को हटा दिया जाए तो बिल्कुल सेंटेंस ही खत्म हो जाए, उसका कोई अर्थ ना रहे, निर-, निरर्थक हो जाए, वो कहलाती है हमारी संयुक्त क्रियाएं। दूसरा देखते हैं, वह खाना खाने लगा, सबसे पहले मैंने खाने को दबाया, वह खाना चुका, वो खाना चुका, सेंटेंस ही खत्म हो गया। अब मैंने चुके को दबा दिया, वह खाना खा, नहीं कोई सेंटेंस लिखा, लेकिन मैंने जब दोनों को साथ में बोला वह खाना खा चुका, तब पूरे सेंटेंस का अर्थ निकला, ठीक है ना। इसका मतलब मुख्य क्रिया और सहायक क्रियाएं मिलकर जब सेंटेंस को एक अर्थ प्रदान करें उन्हें कहते हैं हम संयुक्त क्रियाएं, ठीक है। संयुक्त क्रियाएं वो होती हैं जिन्हें एक से हटाने पर दूसरे पर प्रभाव पड़े, अर्थ खत्म हो जाए, संयुक्त क्रियाएं। ऐसा ना हो कि एक क्रिया को हटाने पर भी अर्थ निकल रहा हो, वो संयुक्त क्रियाएं नहीं होंगी, वो संयुक्त क्रियाएं नहीं होंगी, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं नाम धातु क्रिया। नाम का मतलब किससे है? संज्ञा से। नाम का मतलब संज्ञा से। संज्ञा को डिफाइन कौन करता है? सर्वनाम करता है। और सर्वनाम और संज्ञा की विशेषता कौन बताता है? विशेषण बताता है। इसका मतलब संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के पीछे क्रिया लगाने पर बनी क्रियाएं कहलाती हैं क्या चीज? नाम धातु क्रिया, ठीक है। जैसे कि बात हमारा क्या है? बात हमारी संज्ञा है। कैसी? भाववाचक संज्ञा। मैंने बताया था बात क्या है, बात हमारे दिल से निकलती है, चुगली दिल से निकलती है, तो वो क्या हुई? वो हुई हमारी भाववाचक संज्ञा। तो बात के आगे मैंने लगाया बतियाना। बतियाना क्या है? क्रिया है, वो बतिया रही है, वो बतिया रही है, इसका मतलब बात कर रही है, वो क्रिया कर रही है, ठीक है ना। इसका मतलब भाववाचक संज्ञा से बना बतियाना क्रिया, ठीक है। अपना, अपना मैंने आपको बताया था क्या है, सर्वनाम है, निजवाचक सर्वनाम, ठीक है ना, निजवाचक सर्वनाम। मैं का, अपना काम अपने आप कर लूंगा, अपना क्या है, निजवाचक सर्वनाम। तो मैंने अपने के पीछे लगाया ना, तो अपनाना, अपनाना क्या है, एक क्रिया है, किसी को अपनाना भी एक क्रिया है, ठीक है। चिकना, चिकना क्या है, किसी चीज की विशेषता यानी विशेषण है। तो चिकने के पीछे मैंने ना लगा, ला, ना लगाया चिकनाना, यानी किसी चीज को चिकना करना, चिकनाना, ठीक है ना। तो ये भी एक क्रिया है। यानी संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के पीछे धातु लगाने पर, मतलब विशेषण के पीछे क्रिया लगाने पर जो क्रिया बनेगी हमारी, ठीक है ना, इनसे जो क्रिया का निर्माण होगा, संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण से जो क्रिया का निर्माण होगा वो कहलाएंगी हमारी नाम धातु क्रियाएं। क्योंकि नाम का मतलब होता है संज्ञा से, संज्ञा को डिफाइन करता है सर्वनाम और दोनों की विशेषता बताता है विशेषण, ठीक है ना, इसीलिए। नेक्स्ट हम देखते हैं वो है प्रेरणार्थक क्रिया। देखिए प्रेरणार्थक क्रिया का मतलब समझिएगा, जब काम स्वयं के द्वारा ना किया जाए, जब कार्य स्वयं के द्वारा ना किया जाए बल्कि दूसरे को उस कार्य को करने के लिए प्रेरित किया जाए, दूसरे को उस कार्य को करने के लिए प्रेरित किया जाए या फिर दबाव डाला जाए या फिर करवाया जाए, सीधी बात यह समझिए, लेकिन खुद के द्वारा ना किया जाए, वो कहलाता है प्रेरणार्थक क्रिया। जैसे कि ज्योति राधा से पत्र लिखवाती है, इसमें ज्योति खुद काम कर रही है? नहीं कर रही है। काम कौन कर रही है? राधा। करवा कौन रही है? ज्योति। तो ज्योति काम न कर कर राधा से करवा रही है, इसीलिए ज्योति राधा को प्रेरित कर रही है काम करने के लिए। भाई जब राधा काम कर रही है उसका, तो उसने कुछ ना कुछ तो गोली दी होगी उसे, ठीक है ना, कुछ ना कुछ तो प्रेरणा दी होगी, तो पत्र लिख दे, ठीक है। अब ये पता नहीं कौन सा पत्र था, ठीक है। तो ज्योति राधा से पत्र लिखवाती है, तो इसका मतलब समझिएगा कि देखिए ज्योति ने उसे प्रेरित किया राधा को, ठीक है ना, किसके लिए? पत्र लिखवाने के लिए। तो इसका मतलब प्रेरणार्थक क्रिया है कि नहीं है? हाँ, प्रेरणार्थक क्रिया है। दूसरा देखें, अजय ने विजय को प्रेरित किया किसके लिए? जगाने के लिए, कि वो जाग जाए, कि वो जाग जाए। भाई सुबह उठेगा तेरी सेहत अच्छी रहेगी, ठीक है ना, तू हष्ट पुष्ट रहेगा, सुबह दौड़ेगा तो तेरी सेहत बनेगी, ठीक है, सुंदर होगा। इस प्रकार की जो बातें बताई उसे प्रेरित किया, अजय विजय को जगाता है, ठीक है, प्रेरित करता है जगने के लिए, ठीक। तो ये क्या है? हमारी प्रेरणार्थक क्रिया है, ठीक है। एक मिनट रुकिए, देखिए, प्रेरणार्थक क्रिया हमारी दो प्रकार की होती है। प्रेरणार्थक क्रिया दो प्रकार की होती है, कौन-कौन सी होती है उन्हें समझिएगा। एक होती है प्रथम प्रेरणार्थक और एक होती है दूसरी प्रेरणार्थक, प्रथम और सेकंड प्रेरणार्थक। प्रथम प्रेरणार्थक क्या होती है? जिसके द्वारा मैं किसी से काम करवाऊं वो है प्रथम प्रेरणार्थक, ठीक है। दूसरी प्रेरणार्थक क्रिया वो होती है मैं किसी से कहूं वो किसी तीसरे आदमी से काम कराए, वो होती है द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया। जैसे कि सीता ने पहला क्वेश्चन ले, पहला ले हम ज्योति ने राधा से पत्र लिखवाया, यानी डायरेक्ट उसने राधा से किया, उसमें कोई भी बीच में मीडिएटर नहीं था, तो यह प्रथम प्रेरणार्थक। बात करें दूसरे प्रेरणार्थक, मैंने कहा मम्मी आज दाल चावल बनवाना, बनवाना, बात सुनिएगा, मैंने कहा मम्मी आज दाल चावल बनवाना, यानी मैंने मम्मी से कहा बनवाना, तो इसका मतलब मम्मी भी किसी और से कहेंगी, बनवाने का मतलब यही तो है। तो इसका मतलब बीच में मीडिएटर कौन है? मम्मी मीडिएटर है, ठीक है ना, ठीक समझे होंगे आप। मैंने मम्मी से कहा मम्मी आज आलू बनवाना, तो इसका मतलब क्या है? मैंने कहा मम्मी बनवाना, तो मैंने पहले मम्मी से कहा, अब मम्मी किसी और से कहने वाली है कि भाई विकास कह रहा उसे आलू बनाओ, ठीक है। तो सीधा सीधा अर्थ यह है कि जब बीच में एक मीडिएटर हो, आपके और तीसरे पर्सन के बीच में एक मीडिएटर हो, वो हमारी होती है द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया। प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया जिसमें कोई भी मीडिएटर ना हो और आपके द्वारा काम ना किया जाए, आप किसी दूसरे से करवाएं, वो प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया। जैसे कि ज्योति राधा से पत्र लिखवाती है, तो इसमें बीच में कोई भी मीडिएटर नहीं है, डायरेक्ट डायरेक्ट राधा पत्र लिख रही है। दूसरा हम देखें अजय विजय को जगाता है, इसमें कोई भी मीडिएटर नहीं है। यदि हम इस सेंटेंस को द्वितीय प्रेरणार्थक में बोलना चाहें तो किस प्रकार बोलेंगे? अजय विजय को जगवाता है, जगवाता है, इसका मतलब अजय विजय को जगवाता है, यानी अजय विजय, विजय के जगवाने के लिए किसी और से कह रहा है, किसी थर्ड पर्सन से कह रहा है भाई उसे जगा देना, ठीक है। तो ये हुई हमारी द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया, आसानी से आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं पूर्वकालिक क्रिया। पूर्वकालिक क्रिया का मतलब, पूर्व का मतलब पहले, ठीक है ना, पहले पूर्ण हो चुकी क्रिया पूर्वकालिक क्रिया कहलाती है, ठीक। सीधे सीधे ये समझिए, जैसे कि मैं अभी सोकर उठाऊं, यानी वह सो चुका है, उसने सोने का काम कंप्लीट कर लिया है। आपसे कोई, आपको फोन आया और आप अभी सो सो कर उठे हैं, ठीक है ना, आप कहेंगे आप भाई यार मैं अभी सो के उठाऊं, इसका मतलब आप उठ चुके हो और पहले आप सो लिए, सोने का काम आपने कर दिया, ठीक है। तो सोने का काम कंप्लीट हो चुका है, यानी पहले एक क्रिया कंप्लीट हो जाए दूसरी उसको बताए, तो वो होती है हमारी पूर्वकालिक क्रिया। जैसे कि बच्चा दूध पीते ही सो गया, बच्चा दूध पीते ही सो गया, तो बच्चा दूध, बच्चे ने दूध पीने का काम कंप्लीट कर चुका है, फिलहाल वो सो रहा है, लेकिन पी-, दूध पीने का काम उसने कंप्लीट कर लिया तुरंत पहले, ठीक है ना।
ये हुआ। दूसरा आप क्या कह सकते हैं, मैं अभी नहा के आया हूं, नहाकर आया हूं, मैं अभी नहाकर आया हूं, तो मैंने नहाने का काम कंप्लीट कर लिया है, मैं आ चुका हूं, ठीक है ना। दूसरा आप, मैं अभी मुंबई से आया हूं, तो इसका मतलब आप मुंबई से आ चुके हो, ठीक है, मुंबई से आप निकल चुके हो, आ चुके हो, ठीक है। तो इसका मतलब जो एक क्रिया पहले कंप्लीट हो चुकी हो उसे कहते हैं पूर्वकालिक क्रिया, ठीक है। दूसरी उसको बताए, दूसरी नेक्स्ट है हमारी अपूर्ण क्रिया। नाम से ही स्पष्ट है, अपूर्ण का मतलब जो पूर्ण ही ना हो, जिससे सेंटेंस के पूर्ण होने का पता ही ना चले, ठीक है ना। जैसे कि गांधी ने, गांधी थे, कौन थे पता नहीं। अब देखिए गांधी जी राष्ट्रपिता थे, ये पूर्ण क्रिया है, ये अपूर्ण क्रिया है। नेक्स्ट हम देखते हैं तुम हो, तुम क्या हो, तुम क्या हो, तुम महान हो, ठीक है, तुम महान हो। तो ये है हमारी पूर्ण क्रिया, ये है हमारी अपूर्ण क्रिया, ठीक है। तो ये थी हमारी क्रियाएं। उम्मीद करता हूं आपको अच्छी लगी होगी वीडियो। हमने पढ़ा क्रिया को, देखिए सबसे पहले हमने पढ़ा सीता नाच रही है। नाचना क्या है, आपके द्वारा काम किया जा रहा है, कर्ता के द्वारा, तो मुख्य क्रिया हुई नाचना। रही क्या है, रही इस सेंटेंस को कंप्लीट कर रही है। यदि हम रही पर हाथ रख लें, रहा पर हाथ रख लें, तो सीता नाच, बच्चा दूध पी, कुछ कंप्लीट नहीं हुआ, तो इसका मतलब सहायक क्रिया रहा रही और मुख्य क्रिया नाच पी, ठीक है ना। नेक्स्ट हम बात करें क्रिया के भेद। क्रिया के भेद दो प्रकार के, दो आधार पर क्रियाओं को बांटा गया है। प्रयोग के आधार पर क्रिया, प्रयोग के आधार पर क्रिया, दूसरा है अर्थ के आधार पर क्रिया। प्रयोग के आधार पर क्रिया दो प्रकार की होती है, अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया। यदि क्रिया से पहले आपको क्या लगाने पर कर्ता मिले तो अकर्मक क्रिया, यदि क्या लगाने पर आपको क्रिया से पहले आपको कर्म मिले तो आप सकर्मक क्रिया। जैसे कि आप और सब छोड़िए, इस पर बात ध्यान दीजिएगा। यदि आपके पास ऑप्शंस हो या आपके पास चॉइसेस हो लगाने के लिए तो आपके पास वो सकर्मक क्रिया। जैसे कि खाना, खाने में आप बहुत चीजें लगा सकते हो, कोल्ड ड्रिंक, रोटी पोटी कुछ भी लगा सकते हो, तो वो कैसी हुई सकर्मक क्रिया। लेकिन यहीं पर मैं सोना ले लूं तो सोने के आगे आप कोई भी ऑप्शंस नहीं लगा सकते हो, आपकी जबान बंद हो जाएगी सोने के ऊपर। बोलिए सोना किस प्रकार का सोना नहीं बता पाएंगे आप, ठीक है। पीना नहीं बता पाएंगे आप किस प्रकार का पीना, तो वही होता है हमारा क्या, अकर्मक, सॉरी सॉरी पीना हमारा सकर्मक क्रिया होगी, ठीक है ना। सोना, जागना, हंसना, ये हमारी अकर्मक क्रियाएं होंगी, क्योंकि इनके आगे हम ऑप्शंस हमारे पास चॉइसेस खत्म हो जाती है। नेक्स्ट हम लेते हैं किसके आधार पर, अर्थ के आधार पर क्रियाएं छह प्रकार की होती है। सबसे पहले हमने ली द्विकर्मक क्रिया, यानी क्रिया को करने के लिए दो कर्मों की आवश्यकता हो, दो माध्यमों की आवश्यकता हो, वो कहलाती है द्विकर्मक क्रिया। जैसे कि मैंने श्याम को पुस्तक दी, तो मैंने दो माध्यमों का प्रयोग किया, पहला श्याम और दूसरा पुस्तक। यदि बात करें सीता ने राधा को रुपए दिए, तो सीता ने दो माध्यमों का प्रयोग किया, पहला राधा और दूसरा रुपए, तो इसका मतलब है द्विकर्मक क्रिया। बात करें संयुक्त क्रिया, तो दो या दो से अधिक ऐसी क्रियाएं जो आपस में इस प्रकार जुड़ी हुई जुड़ी हुई हो, यदि हम एक को हटा दें तो पूरे सेंटेंस का अर्थ गलत हो जाए या फिर वो सेंटेंस ही खत्म हो जाए, वो कहलाती है संयुक्त क्रियाएं। जैसे कि गीता महाभारत पढ़ रही है तो पढ़ना पहले मैंने हटाया तो गीता महाभारत पढ़ लगी तो नहीं समझ में आया क्या बना। दूसरा मैंने लगी पर हाथ लगाया तो गीता महाभारत पढ़ने तो भी कोई अर्थ नहीं निकला, जबकि मैंने ये पढ़ा गीता महाभारत पढ़ने लगी तो ये हमारा सही सेंटेंस हुआ। नेक्स्ट हम लेते हैं, वह खाना खा चुका है, खा चुका तो मैंने चुके पर हाथ रखा तो वह खाना खा, कोई अर्थ नहीं निकला। यदि मैंने दोबारा खाने पर हाथ रखा तो वह खाना खा मतलब वह खाना चुका तो भी कोई अर्थ नहीं निकला। यदि मैंने दोनों को साथ में बोला वह खाना खा चुका तो ये राइट अर्थ निकला। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं नाम धातु क्रिया। नाम का मतलब होता है संज्ञा, संज्ञा को डिफाइन करते हैं सर्वनाम, और दोनों की विशेषता बताते हैं विशेषण, यानी संज्ञा सर्वनाम और विशेषण से बनने वाली क्रियाएं हमारी कहलाती है नाम धातु क्रियाएं। जैसे कि भाववाचक संज्ञा के पीछे भाववाचक संज्ञा से बना बतियाना क्रिया, ठीक है ना, अपना निजवाचक सर्वनाम से बना अपनाना क्रिया, चिकना विशेषण से बना चिकनाना क्रिया। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रेरणार्थक क्रिया, यानी आपके द्वारा कार्य न किए जाकर आप किसी दूसरे को प्रेरित करें कार्य करने के लिए, वो कहलाती है प्रेरणार्थक क्रिया। प्रेरणार्थक क्रिया दो प्रकार की होती है। पहली क्रिया की यदि आप के बीच में कोई मीडिएटर ना हो वो प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया, यदि आपके बीच में कोई मीडिएटर हो तो वो द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया। जैसे कि ज्योति राधा से पत्र लिखवाती है तो ज्योति और राधा के बीच में कोई भी मीडिएटर नहीं है। यदि मैंने कहा, ज्योति ने कहा, ज्योति जैसे अजय ने कहा अजय विजय को जगाता है, तो इसमें भी कोई मीडिएटर नहीं है, लेकिन अजय ने कहा अजय विजय को जगवाता है, यानी किसी तीसरे व्यक्ति से वो जगवाएगा, इसमें तीसरा व्यक्ति मीडिएटर का काम करेगा, इसीलिए ये यदि इस प्रकार का सेंटेंस होता है वो द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया का उदाहरण होता है। जैसे कि मम्मी जी खाना बनवाना, मम्मी जी खाना बनवाना, यानी मैंने मम्मी से कहा मम्मी किसी और से बनवाएंगी, तो तीन लोग हैं। ठीक, नेक्स्ट हम बात करें पूर्वकालिक क्रिया। <clears throat> दो क्रियाएं, ऐसी दो क्रियाएं जो एक को दूसरे को डिफाइन करे और एक पहले पूरी हो चुकी हो, जैसे कि वो सोकर उठा है, ठीक है ना, उठा है ये बता रही है कि वो क्या कैसे सोकर उठा है, यानी पूर्वकालिक क्रिया, वो सो चुका है, कंप्लीट कर लिया सोने का काम। बच्चा दूध पीता है, यानी उसने पीने का काम कंप्लीट कर लिया, ये है हमारी पूर्वकालिक क्रिया। नेक्स्ट हम बात करें अपूर्ण क्रिया, बहुत आसानी से आप समझा सकते हैं, इसमें कोई भी समझाने वाली बात नहीं है। गांधी जी थे, आपको पता है ये इनकम्प्लीट है, और तुम हो इनकम्प्लीट है। ठीक है, तो ये थी आज की हमारी क्लास। <clears throat> बताना क्लास कैसी लगी। बुरा लगता है जब कुछ लोग ऐसे कमेंट करते हैं जिन्हें पता ना हो क्या बोलना चाहिए। ठीक है, तो आप देखते रहना वीडियो अच्छे से, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, ठीक है ना, और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। ऑब्वियसली आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा यदि आप इस टाइम वीडियो देख रहे हैं कंप्लीट। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे। शायद इसके नोट्स मैंने डाल दिए हैं, तो आप नोट्स को डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ना। ठीक है, और उनसे मेरी रिक्वेस्ट है, महिला या पुरुष हमें पता नहीं, ठीक है, तो उनसे है अपनी मर्यादा में रहकर कार्य करें।
कंट्रोल रखें अपने आप पर, ठीक है, वरना मैं भी टीचर के एक बंधन में बंधा हुआ हूँ, वरना मेरे पास बहुत अच्छे अच्छे तरीके थे समझाने के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं, तब तक आप अच्छे से रिवीजन करना, वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए हो तो उसे सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो अच्छे से अपना रिवीजन कीजिए, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू।